गुड इवनिंग मैं दियर स्टूडेंट्स मैं मनिश निराला आप लोग का अनेकैडमी पे वेलकम करता हूं एक बड़ जूड जाईए सब लोग जल्दी से जल्दी एक बड़ बताईएगा सब लोग को मेरी आवाज आ रही है सबको जो लोग हैं क्लास में गुड इवनिंग मैं दियर स्टूडेंट्स मैं मनिश निराला आप लोग का अनेकैडमी पे वेलकम करता हूं एक बड़ जूड जाईए सब लोग जल्दी से जल्दी एक बड़ जो लोग क्लास में हैं हाँ स्रेहांसी मिस्रा गुड इवनिंग हलो स्रेहांसी एक मिनिट जैसा कि आप सबको पता है मैं साइन्स का क्लास लेता हूं इसमें इस साइन्स के क्लास में आप लोग सब लोग जूड जाई जल्दी से जल्दी इस साइन्स के क्लास में आप लोग से जल्दी एक लोग से जल्दी एक लोग से जल्दी इस साइन्स के क्लास नहीं कनेक्ट हो पा रही है दो दिनों से स्रेहांसी मिसरा क्या नाम है आपका एग्जेक्ट कई बार रिफ्रेस किया अच्छा क्या दिकात आ रही है बताओ एक बड़ स्विच आप करके स्विच आउन कर लो सब लोग चलो क्लास स्टार्ट करते हैं अभी का जितने भी लोग हैं क्लास में देखो निराला सर कोड यूज करना है साइन्स एमसी क्यू हो या किसी भी वो भी किया सर ओके तुम प्लस में हो या स्पेसल में हो तुम प्लस में हो या स्पेसल में हो दी देखो आप लोग देखिए आप देख सकते हैं जया पांडे गुडिवनिंग प्लस में नीतु कुमारी के नाम से ओके ठीक है एक बर नीतु कुमारी एक बर मुझे वाटसप करना में देखता हूं क्या कर सकता हूं तुमारे लिए ठीक है तो देखो अनेकेडमी पे आप परने के लिए आपको बीपीएसी लर्निंग प्लेटफॉर्म पे सब्सक्राइब करने के लिए आप निराला सर कोड यूज करें तो आपको 10% इसकाउंट मिलेगा जया पंडे गुडिवनिंग जया पंडे गुडिवनिंग देखे ये अनेकेडमी लेर्निंग एप डाउनलोड करें यहां से साइन लॉग इन या साइन अप करें सेलेक्ट यूर गोल बीपीएसी जो भी करना है आपको सेलेक्ट करें यहां से फिर आप पढ़ाई करने के लिए आप रेफरल कोड डालें फिर उसके बाद इस्टॉल करके रेफरल कोड का यूज़ करें ठीक है तो देख सकते हैं देखो बीपीएसी मेगा सब्सक्रिप्शन ओफर एक साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर दो मन्त सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा दो साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर तीन मन्त का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा यहां नीचे निराला सर कोड दिख रहा है, इस निराला सर कोड का यूज करेंगे तो आपको benefit मिलेगा, इसमें बहुत सारे फीचर हैं अमारे अनेकेडमी पे, आप देख सकते हैं, BPSC free कुछ scholarship टेस्ट चलता रहता है, देखें यहां पे गुरु ने 3 scholarship टेस्ट भी चलता है, आप देख सकते हैं, यह प्लस का feature है, अनेकेडमी पे वहां पे भी आप आ सकते हैं, बहुत सारे फीचर हैं हमारे syllabus coverage, study material, answer writing, skill, सारा कुछ है इसमें, इसमें BPSC का main stage series भी चल रहा है, हाँ, पंकज कुमार science का series होगा, साइन्स का series होगा, पंकज, हाँ, जया पांडे गुडिवनी, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, देखो, यहां पे बिजय BPSC batch और target batch है, यह दोनों batch अभी एक तो तेस जुलाई से आने वाला है एक batch, ठीक है, यह देखो, यह BPSC prelims, BPSC mains, बिहार SI और CDPO के लिए, आप सब्सक्राइब करने के लिए निराला सर कोड यूज करें, 10% का discount मिलेगा, दिपिका पांडे, गुडिवनिंग, गुडिवनिंग दिपिका, यहां भी देखिए, जो भी फीस है, उसमें 10% का discount मिलेगा, कब जब निराला सर कोड यूज करेंगे तो, ठीक है, पिर देख लिजे यहां पर भी, चलो हम लोग शुरू करते हैं भी, शुरुआत करते हैं भी हम लोग, सबसे पहले first question पर आ रहे हैं, first question है यह देखो आज का, जो को, fabric made from खाली स्थान, does not get wrinkled easily, खाली स्थान से बने कपरे आसानी से जुरुदार नहीं होते हैं, है न, इसको comment में answer करना, comment में answer करना इसका, सभी लोग, हाँ, दिपिका पांडे, good evening, good evening, दिपिका कैसे हो, हाँ, जै पांडे D, very good, हमेशा ध्यान रखना, जो कपरा होता है, कपरा एक natural होता है, एक authentic होता है, मतलब, synthetic होता है, natural जो होता है, वो कैसा होता है, जुरिदार नहीं होता है, काउन, polyester, इसका answer होगा D, polyester, ठीक है, आप देख सकते है, fabric made from polyester, does not get wrinkled easily, फाइबर, रेशेदार नुमा, फाइबर का मतलब, रेशेदार नुमा, ठीक है, मैं एक दम ठीक हूँ, ठीक है, अमरिता, good evening, good evening अमरिता, कैसी हो, ठीक है, तो देखो, next question, देखो, next, निमलिकित में से कौन एक अधातू है, जो कम्रे के तापमान पर तरल रहता है, निमलिकित में कौन एक ऐसा अधातू है, जो कम्रे के तापमान पर तरल रहता है, तरल मतलब, liquid form में रहता है, liquid, हीलियम रोडिन बरोवीन उप्रोगत मैं से कोई नहीं सकेंड का कमेंट में आनसर करना कमेंट में theiront करना सकेंड का क्या होगा है ह्-自 opening अंविता अ हां प्रतिभास कुछ तव्यत क्राब हो गई थी कि इसे फीबर हो गया था इस नहीं ले पा रहा था मैं अभी से रेगुलर होगा कोशिस करूंगा रेगुलर रहेंगे प्रतिबाब ठीक है इसका आंसर होगा ब्रोमीन एक ऐसा लिक्विड ब्रोमीन होगा स्रिस्टी सिवांगी सर्थ क्लियर नहीं दिख रहा है रहा सिर्थ मिंश्रा जोको क्लियर इसलीं नहीं दिख रहा न तुम्हारा मोबाल में उपर में 3 बिंधि ओगा अपर राइट कॉर्णर पे 4. ti होगा वहां पे जाके न वहां पे जाके तुम एक काम करना इक्वालिटी में चले जाना quality क्वालिटी को जब दवाना तो नीचे एडवांस आएगा क्वालिटी को दवाना नीचे एडवांस एडवांस में 720p 480p 360p ऐसा लिखा रहेगा तो 720p कर देना तो ओँ किलियर हो जाएगा हाँ सिवांगी x हाँ ठीक है समझ पा रहे हो सब लो 240 कर लो हाँ 240 से भी हो जाएगा ठीक है next देखो next इस question का आंसर होगा bromine ऐसा non metal देखो non metal may be solid liquid और gas हो सकता है ठीक है non metal जैसे carbon है sulfur है phosphorus है iodine है यह सब non metal है जो कि solid है जबकि यह भी room temperature से उपर जाएगा तो यह भी liquid में बदल जाएगा लेकिन अभी इसमें room temperature पूछा है तो bromine ही एक ऐसा है non metal जो liquid form में होता है room temperature जबकि oxygen hydrogen nitrogen chlorine यह सब जो होता है वो gaseous state में होता है कौन सा state में होता है gaseous state में हाँ ठीक है आ रहा है समझ में सबको मेरी बात आज से daily होगा daily होगा ठीक है next देखो corundum corundum क्या है corundum है cr2O3, cafo, f2, l2O3, siO2 जल्दी से इसका आंसर करना सबलो corundum क्या है अंसरूती प्रतिभा, d, d नहीं होगा इसका आंसर al2O3 होगा इसका आंसर c होगा, d, p का पांडे c होगा corundum जो है न वो aluminium का ask है aluminium का ask है aluminium का ask, और है न, इसको बोलते हैं corundum को aluminium का ask याद रखना al2O3 और al2O3 में अगर al2O3 में अगर 2S2O कर देना तो यह bauxite होता है bauxite ठीक है, 2S2O कर देंगे तो bauxite होता है है न, इसका एक particular नाम भी है देखो, इसका एक particular नाम भी है देखो, मैं बता रहा हूँ हाँ, bauxite, d, d, bauxite al2O3, 2S2O, bauxite कोरंडम केबल बिना water के होगा कोरंडम बिना water के होगा ठीक है, कोई दिकत नहीं है कोरंडम जो होगा, वो बिना water के होगा बोलो, clear है सबको है न, बहुत सारे ask होते है aluminium के bauxite होते है felspar होते है, cryolite होता है elunite होता है, kaolin होता है यह सब याद रखना तुम लो, remember करना इसको याद रखना, ठीक है next, देखो, next देखो, यह match the following match करना, ठीक है इधर दिया हुआ है, a, b, c, d में rayon, teflon, bakelite, p, b, c और इधर दिया हुआ है one में coating of non-stick handle and switch pipe cloth, मतलब किसका उप्योग किसमे होता है, है ना किसका उप्योग किसमे होता है rayon का किसमे यूज होता है, teflon का किसमे होता है, bakelite का और PVC है ना pyrobinyl chloride जो होता है, वो किसमे होता है यूज, इसका आपको comment में आंसर बताना है देखो इसको मैं ऐसे बता देता हूँ, पायरो PVC जो होता है ना, वो PVC pipe बनाने की use में होता है PVC pipe बनाने में तो D का 3 है और यही एक option है तो हम लोग B कर देंगे यही एक option है तो हम लोग B कर देंगे, ठीक है? जो लोग क्लास में मुझूद हो एक बार लाइक जरूर कर देना, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को share कर देना और निराला सर कोड का ध्यान दखना, अगर किसी को unacademy learning app पे आना है तो निराला सर कोड से unlock करना और admission लेना है तो उससे आप admission ले सकते हो 10% का discount मिलेगा, चाहे तुम unacademy के किसी भी category में SSC से लेकर, BPSC लेकर, UP, PCS लेकर, UPSC किसी category में banking, gateway, किसी में भी इस code का use करोगे 10% का discount मिलेगा ठीक है अब देखो, आब रयान जो है, रयान जो है देखो, रयान जो है वो कपरा में यूज होता है, clothes, टेफलोन जो है देखो, टेफलोन है ना, टेफलोन किस में यूज होगा बोलो, coating of non-stick teplon जो होगा non-stick जो बरतन होता है उसमें coating करने में होता है और bakelite जो होता है वो handle and switch जो switch होता है ना board होता है जो electric switch होता है हमारे घरों में उसमें use होता है ठीक है हाँ इसका answer हो जाएगा भी यह याद रखना हमेशा जैसे देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है देखो bakelite switch और handle में PVC pipe में rowan कपड़े में clothes में और teplon जो यह coating होता है ना यह coating non-sticky बरतन में coating करने में इसका use होता है non-sticky बरतन में ठीक है next देखो next question पर आ जाते हैं लोग यह question सबको दिख रहा है ZNSO4 7S2O ZNSO4 7S2O किस पदार्थकार asynic सूत्र है किस पदार्थकार asynic सूत्र है ZNSO4 7S2O इसका comment में answer करना सब लोग comment में answer करना हाँ बिशाल दीप very good बिशाल लेकिन इसमें एक्षी द्यान रखना अभी तक किसी का भी answer किस ने किया B किस ने किया शुरू 3 ने किया है ठीक है परतिभा ने भी B किया इसका answer पिंटू ने भी B किया इसका answer होगा white vitriol white vitriol इसका answer होगा उजलात होता सफेद होता इसका answer होगा सफेद होता ठीक है याद रखना इसको next question पर आ जाओ इसी पर दिखा देते हैं याद रखना blue नीलात होथा नीलात होथा याद रखना लेकिन यह 5S 5S2 होथा CUSO4 5S2 Glover salt Na2SO4 10S2 gypsum 2S2 Green vitriol हरात होता FeSO4 7S2 और जो हमारा प्रस्ण था ZNSO4 7S2 यह यह answer था white vitriol सफेद होता या उजलात होता और magnesium sulfate 7S2 ठीक है next question पर चलते हैं देखो निमलिकित में से कौन एक eukaryotic जीब नहीं होता है देखो हमारे पास दो परकार के जीब होते हैं एक होते हैं क्या कि जिसके अंदर nucleus नहीं होता है nucleus नहीं होता है है न nucleus नहीं होता है उसको हम लोग pro-karyotic कहते है pro-karyotic वह हम आगे discuss करेंगे बताओ इसका answer क्या होगा a b c d में answer क्या होगा नहीं c इसका answer होगा c यह जो है न eukaryotic कैसा है जो पादप में होता है जनतु में होता है plants में होता है लेकिन कौन नहीं होता है जिवानू में नहीं होता है सुरूती c होगा c देखो याद रखना pro-karyotic cell जिसको bacteria बोलते है इसमें bacteria आता है pro-karyotic cell जिसके अंदर nucleus नहीं होता है nucleus nucleus नहीं होता और eukaryotic eukaryotic cell जो होता है फंजाई कवक animals plants पादप यह नहीं होता यह पूछ रहा था नहीं किसमें होगा तो bacteria जिवानों में चीक है next ist देखो myology किसका अध्यान मायोलोजी किसका अध्यान मान्सपेसी का हड़ी का liver का मायल लोजी किसका अध्यान है क्या बोल रहे हैं प्रोक केरियोटिक के यूनि सेलेलर आते हैं एक से ज्यादा सोनु कुमार गुड इबनिंग गुलसन गुड इबनिंग सब लोग जूड जाएं जल्दी से जल्दी ठीक है ये बताओ इसका आंसर इसका आंसर बताओ मायल लोजी किसका अध्यान है मायल लोजी किसका अध्यान है बोलो तो हमेशा ध्यान रखना मान स्पेसी का मसल का अध्यान है इसका आंसर होगा मसल का, A होगा answer, ठीक है, मसल, yes, very good विशाल दीप, किसका answer होगा, मसल का, good evening सवाना खान, good evening, अमीता, विशाल दीप, हाँ, good evening to all, जो भी नए student जूर रहे हो, सब का मैं welcome करता हूँ, और सब लोग like जरूर कर दें class को, like और share कर दें, तो ज्यादा अच्छा, नहीं, नहीं, इसका answer होगा, एकदम याद रखना देखो, मैं बता रहा हूँ, फिर से ध्यान रखना, बोन जो होता है, हड़ी, बोलो हड़ी का, हड़ीयों का अध्यन कहां होता है, तो osteology में, osteology, समझ गए, हड़ी का अध्यन कहां होता है, osteology, सुभम पांडे, good evening, अच्छा, रोही खान, good evening, welcome करता हूँ, रोही खान, good evening, osteology, यक्रित जो होता है, यक्रित लीवर, लीवर जो होता है, हैपेटिक सेल का बना होता है, इसलिए इसको हैपेटोलोजी याद रखना है, हैपेटोलोजी, है न, टीथ जो होता है, न, डॉन्टोलोजी, ध्यान रखना है, लेकिन O से स्टार्ट होता है, डॉन्टोलोजी, यह इंग्लिज जो होता है, वो, O से स्टार्ट होता है, हिंदी इसको पढ़ते हैं, प्रोनॉंस करते हैं, डॉन्टोलोजी, ठीक है, आराज मझ में, ठीक है, ओन्कोलोजी नहीं, विसा डाइओ लोजी ओस्टिओलोजी हडियों का हेपेटोलोजी है का या स TOP केंसर हाँ ओंकोलोजी को है से सम्रीट ठीक है Trite ऐगे डान ओगी के देखना से यहां पर मैं लिख भी दिया हूँ आस्टिओ लोजी इस। साइंटिफिक study of bone, myology, scientific study of muscles, don'tology, इसको ध्यान रखना, ओ से start होता है, लेकिन इसको don'tology पढ़ते हैं, ओ silent होता है, जैसे psychology में be silent होता है, उसी तरीके से, is the scientific study of teeth, और hepatology, is the scientific study of liver, यह याद रहेगा सबको, इसका screenshot ले सकते हो, अगर time है तो, नहीं तो फिर बार में भी देख सकते हो इसको, बोलो आगे बढ़े, देखो pitch blend, किस से सम्मन देते हैं, pitch blend होता क्या है, पहले यह बताओ, pitch blend है क्या, एक परकार का आयस्क है, क्या है, आयस्क, और, किसका और है, यह पूछा जा रहा है, radium का है, uranium का है, प्रिफोरियम का है, प्लूटोरियम का है, ज़रा आंसर करना, यस, विशाल दी B कर रहे है, वहरे गूट विशाल, uranium का है, वहरे गूट विशाल, बहुत बढ़िया, pitch blend किस से सम्मन देते हैं, स्रिष्टी सिवांगी, सवाना खान, B, Pitch blend किस से सम्मन देते हैं, एक दब याद रखना ही है, uranium से, ठीक है, देखो, pitch blend का दूसरा भी नाम है, pitch blend का दूसरा नाम है, uraniumite, uraniumite भी कहा जाता है, pitch blend को uranium oxide, pitch blend से सम्मन देते हैं, या radio धर्मी uranium खनीज और एस्क है, uranium की radio active तत्व के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है, यह सारा जो हमने आगे लिखा, uranium का ही है, carnotite, uranofen, autonite, ऐसे, लेकिन में लिख पीच ब्लेंड पूचता है, पीच ब्लेंड जादा तर पूचता है, ठीक है, पीच ब्लेंड, देखो, यह देखना किस हड़ी को beauty bone या सुन्दरता की हड़ी के नाम से जाना जाता है, ascapula, corochoid, petala, clavicle, किस हड़ी को, बताओ इसका अंसर सब लोग, नहीं, परतिभाज, scapula नहीं, नहीं, पटेल, पटेला भी नहीं, नहीं, C नहीं, इसका अंसर होता है, clavicle, इसका अंसर होता है, clavicle याद रखना, clavicle, ठीक है, ठीक है, clavicle जो होता है, दो होता है, देखो कहां पे होता है, मैं बता रहा हूं, और जो ये specula होता है, scapula जो होता है, जो peat के हड़ी, यहाँ पर देखो, मैं जहाँ पर अभी हाँ दिखा रहा हूँ यहाँ पर होता है ठीक है? स्कैपुला यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो इसको बोलते हैं यह वला जो हड़ी है ना यहाँ पर देखो यह वाला जो हड़ी है ना यह लड़की का जो हड़ी दिख रहा है यहाँ पे देखो ऐसे यह वाला यहाँ पे जो दिखा रहा है ऐसे यह इसको बोलते हैं क्लैबिकल इसको बोलते हैं क्लैबिकल हड़ी और यह कितना होता है कितने बून होते हैं क्लैबिकल दो होते हैं दो होते हैं, एक यहाँ पे होता है, दूसरा यहाँ पे होता है, ठीक है, आ रहा है समझ में, बोलो clear है सबको, नेक्स्ट कोस्चन देखो, नेक्स्ट, देखो, फेरस का सुधतम रूप क्या है, देखो, यहाँ पे निराला सरकोड है, अगर किसी को भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है, तो 10% का डिसकाउंट ध्यान से मिलेगा, बट उसका ध्यान नहीं देना भी, अभी इस पर ध्यान देना है पढ़ाई पे, फेरस का सुधतम रूप क्या है, स्टेनलेस स्टील, स्टील, कास्ट आइरन और रोट आइरन, इसका आंसर होगा, रोट आइरन, ठीक है, ध्यान रखना, रोट आइरन में बहुत कम फेरस होता है, बहुत कम कार्बन होता है, एक्छली सुधतम फेरस बीना कार्बन के नहीं होता है, लेकिन बहुत सुच मरूप में कार्बन होता है, ठीक है, इसका आंसर होगा, रोट 2-5% carbon and is thus the purest form of iron जितना कम से कम carbon होगा वो ज़्यादा purest होगा ठीक है next question पे चलो देखो यहां पे खाली स्थान कितने electronों की संख्या N2 में आबंद बनाने में भाग लेते हैं चार होते हैं चार आबंद बनाने में सबसे पहले bonding N2 में क्या होता है बोलो केमिक को भैलेंट बोल्ड होता है सरसन्योजग बंधन होता है N2 में तो कितने होते हैं यह बताना है ठीक है ध्यान रखना इसका आंसर शीक्स होता है जैसे अगर हम बात करें oxygen हम बात करें hydrogen हम बात करें nitrogen तो oxygen जो है वो single होता नहीं है देखो इसके साथ जुड़ा होता है oxygen में कितने covalent bond होते हैं तो double bond होता है इसमें double bond होता है और एक covalent bond में कितने number of electron होते हैं तो 2 होता है ठीक है तो 2 हो गया तो इसमें 4 होगा hydrogen में देखो single bond होता है है न तो इसमें 2 होगा तो एक में 2 और nitrogen triple bond से बना होता है ट्रिपल बॉन्ट, नाइट्रोजन जो हता है ट्रिपल बॉन्ट, हाँ, किंग, गुद इबनिंग जाट किंग, गुद इबनिंग जाट किंग, बताओ, गुद इबनिंग, कितनी बार लिख दिया है, अब रोख दो, इतनी बार क्यों लिख रहे हैं, गुद इबनिंग, मैंन का दो हो गया त्थीज में देखो कितना है एक दो तीन चार पांच छे नंबर ओप एलेक्टोन कितने होंगे सिक्स कि अध्यक है नेक्स्ट नेक्स्ट कोश्चन पर आजाओ देखो द्यको माइट्रो कॉंड्रिया सब्द किसके द्वारा दिया गया था है न माइट्रो कॉंडिया को क्या बोला जाता है बोलो पावर हाउस भी बोला जाता है पावर हाउस भी बोला जाता है माइट्रो कॉंडिया को तो माइट्रो कॉंडिया सब किसके द्वारा दिया गया था जे सुल काल बिंडा डिचर्ड अल्टमैन अन्टोनी वन लिवन हॉक इसका आंसर बताओ बोलो हो गया अब देखो इसका आंसर होगा कार्ल बिंडा इसका आंसर याद रखना कार्ल बिंडा ठीक है इसका भी होगा second यह याद रखना देखना actually क्या है the term है ना मैट्रो कॉंडिया जो सब्द है उसका किसने किया था सबसे पहले किसने बताया था काल बिंडा 18199 में the word मैट्रो कॉंडिया comes from the Greek word mitos मतलब thread कॉंडियान मतलब grain like तु देखो यहाँ पे although it was discovered by यह discovered कब हुआ था मैट्रो कॉंडिया सब्द भाले दिया गया था discovered by Richard Altman in 1890 अथारो सब्द में बट वहां पर इसका नाम ही कॉल देम बायो ब्लास्ट इसको बायो ब्लास्ट लाइब जर्म्स बोला जाता था और जो पॉपलर टर्म जो पावर हाउस अप सेल कहा गया ना मैट्रो कॉंडिया को वो किसके द्वारा कहा गया तो फिलिप सी के द्वारा उनी सो संतावन में यह याद रखना ठीक है नेक्स्ट जल अफगटन यह कोशन देखना जल अफगटन पर निमलिकित में से कौन असिटिक अमल बनाता है कौन असिटिक अमल बनाता है जल अफगटन पर ठीक है इसका आंसर बताओ फोर नहीं है नहीं है इसका अंसर यह पूछा जा रहा है कि किसको यह करने पर मतलब को अफगटन का मतलब होता है है किसको पाणी में डालने पर असिटिक अमल प्राप्त होगा चलो इसका नहीं मैं आँसर बता रहरा हूं इसका आंसर होगा याद रखना इसको अब क्या है आगे देख लो इसको बोलते हैं Acetonitrile इसको बोलते हैं Acetonitrile बोलते हैं ठीक है यह याद रखना हमेशा कि CS3CN को Water में रखने पर जिसको जल अब घटन बोलते हैं CS3COOH Acetic Acid बनता है और Ammonia Gas बाहर आता है यह Ammonia Gas बाहर आता है ठीक है? हाँ, कोई बात नहीं ठीक है, याद रखना CS3CN को यह लिखने में दिकत हो गई है इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं CH3CN Acetonitrile ठीक है, next question पर आजाओ देखो Aluminium एक गयर लोह धातु है जिसका निसकरशन खाली स्थान से किया जाता है है न? Lead, Bauxite, Galena, Antimony Lead, Bauxite, Galena, Antimony यह तो सब लोग आंसर कर सकते हो बहुत आसान है देखो हाँ Very good प्रतिभा, very good हाँ, B इस सबका 100% आंसर सही होना चाहिए सबका Bauxite, हाँ, Swati Pria, very good देखना, यह जो होता है इसको हम लोग बोलते है Al2O3 है न? 2S2O इसको हम लोग Bauxite बोलते हैं ध्यान रखना और यही Al2O3 जब रहेगा तो क्या हो जाएगा? कुरंडम हो जाएगा और यह जो होता है न? यह Lead का यह Galena जो होता है Lead का Oxide होता है PBS है न? Next question देखो Next यहाँ दिख रहा है सबको हाँ arrange the following metals in decreasing chemical reactivity series निमलिखित धातू को घटती रासाइनिक श्रिंकला में व्यवस्थित कीजिए Potassium, Magnesium, Sona यह Third है और यह Fourth है लोहा हाँ यह Fourth है लोहा ठीक है? बताईए इसका आंसर इसका आंसर होगा इसका आंसर होगा C अमरिता कुमारी C होगा इसका आंसर Yes, Third इसमें एकदम ध्यान रखना decreasing chemical reactivity series मैं बता रहा हूँ इसको याद भी रखना तरीका Most reactive और Less reactive Most reactive और Less reactive ठीक हा ना? तो नीचे से उपर तक Наीचे से उपर तक increasing है देखो increasing तो उपर से नीचे decreasing होगा ये increasing है तो उपर से नीचे decreasing होगा है ना? इसको याद रखने के लिए तरीका अपनाना एक तरीका अपनाना देखो ये पोटेसियम, सोडियम, लिथियम, कैलसियम, मैगनीसियम, अलुमूनियम, जिंक, आयरन, लेड, हैड्रोजन, नॉन मेटल है देखो, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम, याद रखने के लिए ऐसे याद रखना देखो होटल में फूट करो, हाँ ठीक है, ये भी ठीक है, देखो, पूरे ऊपर से बता रहा हूँ, देखो, प्लीज सेंड, प्लीज सेंड लायन्स, कैट्स, मंकी, एंड जेबराज, इन्टु लवली हॉट, कंट्रीज, साइंड, जेनरल, पेंग्वीन, ये याद रखना, समझ ग लेकिन ऐसे पोटेसियम बोलते हैं, सेंड मतलब सोडियम, प्लीज सेंड लायन्स, लिथियम, कैट्स, कैल्सियम, मंकी, मैगनिसियम, एंड एल्लमूनियम, जेबराज, जिंक, इन्टु आइरन, लवली लेड, होट हैड्रोजन, कंट्रीज, कॉपर, साइंड, सिल्बर, जे इसको याद रखना, ठीक है, नेक्स कोशन देखो, अस्तन पाई, सब्से पहले किसके द्वारा दिया गया था, अस्तन पाई सब्सके द्वारा दिया गया था, अस्तन पाई सब्सके द्वारा दिया गया था, एडवर्ड, सुस, कार्ल, एरेकी, कार्ल, लिनियस, वाटर, ज रोशयन बताओ इस कोशन का आंसर करो सब लोग C very good very good प्रतिवाज C होगा आंसर रमेश शर्मा A नहीं A नहीं होगा C प्रतिवी सुभम पांडे सी देखो ये समय रहे हो सब लोग कारलीनियस होगा इसका आंसर क्या आंसर होगा कारलीनियस याद रखना देखो आम तोर पर माउथ फ्रेशनर में एंटिसेप्टिक के रूप में किस रसायन का उप्योग किया जाता है है आम तोर पर माउथ फ्रेशनर में एंटिसेप्टिक के रूप में किस रसायन का उप्योग किया जाता है है न तो इसका आंसर बताओ सब लोग क्लोरो हेक्जीडाइन ग्लुकोनेट क्लोर हेक्जीडाइन ट्राइग्लुकोनेट फ्लोरो हेक्जीडाइन ड्राइग्लुकोनेट इसका आंसर बताओ सब लोग इसका आंसर होगा बी याद रखना क्लोरो हेक्जीडाइन ड्राइग्लुकोनेट इसका आंसर होगा भी ठीक है इसका आंसर बी होगा कि अच्छा साइन्स का क्लास का कोई टाइम चेंज करूं क्या यही टाइम ठीक है कि कोई और टाइम चेंज करूं मैं यूटूब पर जो स्पेसल वोला सारे दस बजे चलता है रात में वो तो ठीक है यूटूब पर कम इसको कुछ चेंज करूं मैं बताना सब लोग टाइम चेंज कुन्दन कौन सा टाइम बताओ कोई टाइम बताओ तुम लोग तुम लोग कोई टाइम चार से पास ठीक है रंजन रोई गुड इबनिंग चार से पास ठीक है या उससे भी पहले आशर ओके देखो इसका आंसर याद रखना क्लोर हेक्जीडाइन डाइ क्लोर हेक्जीडाइन डाइ गुलूनो गुलून कोनेट एक रसाइनिक एंटिसेप्टिक है और इसका उप्योग माउथ बास के रूप में 0.1-0.2% गोल में किया जाता है ठीक है एंटिसेप्टिक हाँ रंजन रॉय गुद इबनिंग रंजन रॉय रंजन सिंग चार से पाच चलो मैं देख लेता हूँ देखो किस रसाइन को आम तर पर एक्शली मेरा ना पिछली बार मैं इस जगह पर अपना मोबाइल नंबर अगर नहीं दे सकता हूँ समझ गए नहीं दे सकता हूँ इसलिए नहीं तो मैं देता अपना मोबाइल नंबर फिर तुम से बात करता है फिर बताता कि क्या करना चाहिए तुमको ठीक है हाँ इसका आंसर करो सब लो किस रसाइन का आम तर पर रेचक के रूप में प्रियोग किया जाता है प्यूरे प्यूर गेटी वेरी गूड रंजनरो है इसका आंसर हो जाएगा ए ए हो जाएगा बीसा कॉडिल वेरी गूड इसका आंसर ए हो जाएगा कि यूटूब पर मैंने पहली बार देखा है कि स्टूडेंट जो है वो बोल रहे है कि सर रंजन रोय है आसी पंजारी आने वाला है जल्दी ही आने वाला है आसी पंजारी जल्दी आने वाला देखा इसका आंसर होगा बैसे को डूल ठीक है देखा नेक्स कोश्चन हाँ इसकी खोज के इसकी खोज के कारण वाक्समेन को नोबल प्रोचकार दिया गया था किसकी खोज के कारण स्टेप्टोमाइसीन क्लोरोमाइसीटीन नियोमाइसीन पैनिसिलीन देखा मदद करने में कोई दिकत नहीं है यह 600 रुपया, 200 रुपया, 500 रुपया कोई बड़ी चीज नहीं है ठीक है न पंकज लेकिन एक बार तुम जुम कीजिये कोश्चन को नहीं जुम नहीं हो पाएगा यहां पे कुंदन सिंग यहां पे जुम नहीं हो पाएगा यह न इस पर जुम नहीं हो पाता है उस पर एप में हो पाता है इसमें नहीं हो पाता है इसमें जैसा आ गया वैसे ही नहीं दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है क्या रंजन कुंदन इसका अंसर करो इसका अंसर हो जाएगा स्ट्रेप्टोमाइसीन होगा स्ट्रेप्टोमाइसीन की खोज के लिए वाक्समेन को नोवेल पुरुसकार दिया गया यह पुरुसकार इन्हें वर्स 1952 में फीजियोलाजी या चिकित्सक छेत्र में दिया गया क्लियर है बोलो कि लिए रहे है नहीं पंकज मुझे कोई दिकश्ट नहीं है मैं क्या बोल रहा हूँ 600-500-1000-5000 रुपय कोई दिकश्ट नहीं है एक तो हम लोग नंबर नहीं दे सकते है इब आए पर मैं देखता हूँ तुमारा नंबर आया है मैं देखोंगा तुमसे बात ठीक है नेक्स कोश्चन देखो नेक्स्ट अवस्यक अंग कौन से हैं हाँ बाई जाट किंग हाँ देखो सेपल्स एंड स्टेमेंज हाँ न प्रजनन के लिए एक फूल में आवस्यक अंग कौन से हैं A, B, C, D देखो सेपल्स एंड स्टेमेंज स्टेमेंज एंड पिस्टिल सेपल्स एंड पेटल्स पेटल्स एंड पिस्टिल बाहदल पूंकेसर पूंकेसर इस्त्रीकेसर बाहदल पंकुणियां पंकुणियां इस्त्रीकेसर इसका आंसर बताओ सब लोग B, ज्यादा तर लोग B बता रहे हैं, very good, ठीक है, तो इसका आंसर B ही होगा, B होगा पूंकेसर और, पिस्ट, है न, next, देखो, दवा उपयोग में, capsule cell बनाने के लिए, capsule cell बनाने के लिए, निम्न में किसका उपयोग किया जाता है, दवा उपयोग में, glucose, gelatin, glycerol, all of the above, all of the above, क्या आंसर होगा इसका, इसका आंसर बताना सब लोग, हाँ, इसका आंसर जो होगा, वो, gelatin होगा, ठीक है, इसका आंसर होगा, gelatin, किसका उपयोग होता है, किसका उपयोग होता है, gelatin का, याद रखना, gelatin, very good, देखो, gelatin is protein, product derived from collagen, gelatin is by far the most common and most well-known material used to produce hard capsule cell, gelatin answer होगा, इसका, ठीक है, याद रखना, gelatin, हाँ, आसी पंसारी, ए नहीं, gelatin, हाँ, देखो, निम्न में से कौन, हरे सहवाल का उधारन है, which of the following is an example of green algae, निम्न में से कौन, जो है, वो हरे सहवाल का उधारन है, है न, तो इसका आंसर करना है, देखो, लैमेन, लैमेनेरिया, सरगैसं, क्लैमीडोनस, क्लैमाइडोमोनस, और फ्यूकस, इसका आंसर बताईए, सब लोग, हरे सहवाल का उधारन क्या है, तो याद रखना, हरे सहवाल का उधारन जो होगा, ये, ख्यूकस, क्लैमाइडोमोनस, क्लैमाइडोमोनस, विप्येस का कॉर्स, आसी पंसारी, अनन अकाडमी पे लेना आपको, VPSC के लिए देखो कुंदन कुंदन तुम अराम से Lucent का ध्यान रखो Lucent और NCRT NCRT 8 to 10 NCRT 8 to 10 और Lucent Lucent जो Science वाली आती है Lucent जो Science वाली आती है वो sufficient है VPSC के लिए इतना sufficient है ठीक है 85 अगर आप Unacademy Learning App Download कर रखा है अपने Unacademy Download कर रखा है इसका आंसर C होगा Clay Madness Download कर रखा है तो वहाँ पे जाके निराला सर कोड यूज करिएगा जितने भी महिने का लेना है उसका 10% discount मिल जाएगा देखो ये याद रखना इसको हम लोग बोलते हैं आझा बोल्ट Car is very smooth smooth and classy उसे बोल्ट उसे उलो तरोक्स है ना Car से 4 बॉल बोक्स B से बॉल बोक्स यह स्पाइरो गाईरा और कले माइडो मोनस C से कले माइडो मोनस सब सैवाल है सारे सैवाल है ठीक है? ये याद रखना देखो हरे सहवाल कुलोरोफिल इन्हें हरा रंग परदान करता है ग्रीन बॉल बोक्स और कारा देखो नेक्स कोश्चन पादप कोशिका खाली स्थान से बनी होती है काईटीन, सेलुलोज पेक्टीन, मूरीन पादप कोशिका किस से बनी होती है खाली स्थान से बनी होती है क्लास को चार से पांच रखूं कि पांच से छे करूं या सारे चार से सारे पांच जो चल रहा वही रहने दूं. पाधव कोशी का भित्ती सेलुलोज और पैक्टिन से बनी होती है यह पवधो की ब्रधी का समर्थन करने के लिए एक संदरचना तमक ढङंग से करता है. पांच से छे, चार से पांच, पांच से छे, मुझे भी लग रहा है कि पांच से छे ठीक रहेगा, ऐसे लग रहा है, देख लिए तब मैं कल का, प्लांट्स ऐसे पौदे जिनकी संद्रचना में अच्छी तरह से अंतर नहीं है वे खाली स्थान समूँ में आते हैं जिम्नोस पर टेरीडोफाइटा थैलोफाइटा ब्रायोफाइटा इसका अंसर बताओ चार से पांच चलो ठीक है देखता हूँ तेखो सारे चार से पांच तो जो है वो तो रहेगा ही अगर नहीं हो पाया तो फिर उसके हिसाब से में बताओंगा ठीक है इसका आंसर होगा थैलोफाइटा इसका आंसर होगा थैलोफाइटा ये थैलोफाइटा ठीक है याद रखना इसका थैलोफाइटा यस प्रतिवा देखना जानबरों के नमूनों में नमूनों और उत्तक के नमूनों में संराच्छन में नमुनों के संराच्छन में किसरा असायन का प्रयोग होता है इसका अंसर बताओ इसका अंसर हो जाएगा फॉर्मलीन ठीक है फिर तो आज हम लोग देख सकते हो यहां पर देखो देख सकते हो सब लोग 37% एक्वस वाटर देखते हो हम लोग बाइलोजी लैब में रखा रहता है तो आज का सेशन में यहीं पेंट करता हूं लगबग 25 कोश्चन में ने डीटेल 25 कोश्चन में ने कराए डीटेल सोलुशन के साथ डीटेल सोलुशन के साथ थैंक यू एंड हैवर नाइस देट वाल गूड इवनिंग गूड नाइट सब को कल का देखो अभी तक तो सारे चार से सारे पांच का है अभी तक तो सारे चार से सारे पांच का ही है अगर मैं change करूंगा भी तो 4-5 करूंगा नहीं तो सारे 4-5 ही रहने दूँगा ठीक है जैसा होगा एक बार देख लेना ठीक है थैंक यू बेरी मच रिष्टी सिवांगी थैंक यू बेरी मच वो पंकज है क्या अभी खाली बस सब जगए यूटुब पे जाके ऐसे मैसेज करके चला गया खुश रही है सब लोग चलो बाई टेक केर सब लोग अपना अपना ध्यान रखिए सुरच्चित रहिए अरे वाह ममता रानी ट्यूशन में है अच्छा अभी हो थैंक यू बेरी मच ममता रानी थैंक यू ट्यूशन से लाइब आई ओके बाई टेक केर सब लोग अपना अपना ध्यान रखिए सब लोग, सुरचीत रहिए, जय हिंद्य है भारत सब को अगर किसी को कोई डाउट है, कोई परसानी है, कुछ पूछना है, तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, कोई भी दिक्कत होतो चलो का क्लास को एंड करता हूँ, सबको बहुत बहुत धन्यवादत है, कोई छे, को पट्वे तय से फील, वह आप मेरे साथे घंट करता हूँ, सबको बहुत बहुत धन्यवादत। बाद कल मिलते हैं फिरम लोग इसी टाइम पर लगबग